हेलो दोस्तों आज हम थौन डाइक के सीखने के नियम के बारे में बात करेंगे सबसे पहले हम जान लेते हैं कि थौन डाइक कौन थे थौन डाइक जो हैं उन्होंने एस आर बंदनों का अध्यन किया और सीखने के कुछ नियमों का प्रतिपादन किया थौन्डाइक का प्रथम श्रय इस पश्ट रूप से नियमों की रचना का है इन्हें हम सब सीखने के मुखे नियम कहते हैं सीखने के जिन नियमों की रचना पहले की गई थी वे तीन थे पहला था ततपड़ता, अभ्यास और परणाम नियम किन्तु बाद में मानप पर प्रियोग तथा प्रतिपाधित नियमों की आलोचना की कारण थौन्डाइक ने एक मनुबैक्यानिक तद्व इसी संबन्द में और बढ़ाने का प्रियाद में किया था फश्ट था ततपड़ता का नियम इस नियम का क्या तातपर रहे था इस नियम का तातपर रहे ये था कि जब प्राणी किसी कारे को करने के लिए तयार होता है तो बहे प्रक्रिया यदि बहे कारे करता है संतोश देती है और यदि बहे कारे नहीं करता है तो उसको खीज उपन होती है और जब हैं सीखने को तयार नहीं होता है तो उसे बाद्धे किया जाता है बहखीज जाता है एक बालक जो किसी कारे करने को इच्छो के यदि उसे बहख कारे करने से मना किया जाता है तो बहख रोधित हो जाता है जब उसे हम कारे करने के लिए कह देते हैं तब बहख प्रश को हम ये कहा कर व्यक्त कर सकते हैं कि जब व्यक्त अपने को किसी कारे या सीखने के लिए तयार समझता है जो बहुत सी कारे करता है या सीख लेता है और उसे अधिक मात्रा में संतोश भी मिलता है उस अहालात की अपेक्चा जबकि भे सीखने को तयार नहीं ततपड़ता का प्रेवाची शब्द मानसिक मेल है एक भालक उस समय जब उसका प्रवर्थी किसी कार्य करने की है मानसिक ततपड़ता रखता है किसी समस्या के सम्मन में ततपड़ता या मानसिक मेल उसको हल करने की इच्छा के समान है अध्यापक का प्रमुकरतब्य है कि भे अपने बालकों में पाठ याद करने की तक्तपड़ता का विकास करे एक अध्यापक जो कारे खोशल है बालकों को हल करने के लिए आनम देने वाला प्रशन देता है उसके एक अध्यापक, उसके प्रशिन बालकों के अंदर जिग्यासा की भावना उत्पन करते हैं, इस पेकार वे उनके अंदर कार्रे के लिए प्रती अनुपूल मानसिक मेल उत्पन करता है मानसिक तक पड़ता मेलिया बालकों में रुची बहुत बड़ी मात्रा में योजना अवधी और शिक्षण की दूसरी नवी विदियों द्वारा उत्पन की जा सकती है साधारन रूप से इन विदियों में सिक्षक कोई पिशय अलग से पढ़ाने को नहीं लेता किन्तु सीखने के लिए ऐसी अवस्ता उत्पन कर देता है कि वे जिस विस्षय को पढ़ाना चाहता है उसे योजना के पूर्ण होने बालक स्वैम सीख चाता है उधारन के लिए ताज महल पर योजना इस पिरकार आरम होगी कि उस यादगार को देखा जाए सर पर्थम बालक क्या है सीखेंगे कि यात्रा की तयारी कैसे होती है और ताज महल से सम्मन्ध इतिहास को भी सीखेंगे सुन्दर पस्तू की सरहाना करने की संभावना भी उत्पन होगी और महल बनाने की विद्ध्या के बारे में ग्यानों परजन करेंगे यहाँ पर मुख्य विचारी यह है कि जब हम मानसिक मेल को एक विशेश समस्या क्यों लगा देते हैं तो विशेश में रुच्ची का विखास हो जाता है और बाल को कवधिक संतोस भी मिलता है और वहतिक सीखता है यानि कि जब बच्चा कोई भी सीख चीज सीखने के लिए ततपर होगा तो हो जल्दी सीख लेगा नेक्स्ट है अभ्यास का नियम या उपयोग अनुपयोग का नियम उपयोग का नियम जब किसी इस्थिती और प्रतिक्रिया में परिवर्तनात्मक संबन बना दिया जाए और यदि अन्य बस्तूओं को समान रूप से बैसे ही रखा जाए तो इस संबन की सक्ती बढ़ जाती है अनुपयोग का नियम जब इस्थिती और प्रतिक्रिया में लंबी अफदी तक परिवर्तनात्मक संबन नहीं बनाया जाता है तो इस संबन की सक्ती छीड़ हो जाती है संचिप में हम इन दोनों नियमों को इस बिरकार कह सकते हैं कि यदि शेश बाते बैसे ही रहती हैं तो अभ्यास की दोरा शक्ती बढ़ जाती है और अभ्यास की कमी इस्तिती और प्रितिक्रिया की सम्मन्द को कमजूर बना देती है हमारी बहुत सी प्रितिक्रियां में दोनों नियम साथ ही साथ कारे करते हैं हम सतंतरता से उनी बातों को दोहराते हैं जिनमें हमें आनन्द मिलता है जिनमें हमें दुख होता है उनको नहीं दोहराती इसी शिद्धान के आदार पर जब हम अपने पार्ट को पढ़ाते हैं तो उसे कई बार दोहराते हैं जिससे हम उसे ठीक से याद कर सकें बार बार अभ्यास भी इस शिद्धान पर आधारित है कि दोहराना उन तत्वों को ज मैं जितना दिखोगा उतनी ही अधी खानी होगी मानवी मस्थ उन बस्तूं को धारण कर लेता है जिनने बेह बराबर में प्रयोग करता है वे शब्द जिनने हम बहुता लिखते हैं बहुती कम अबस्ताओं में गलत होते हैं और हम उन सब्दों के अर्थों को बूलते भी नहीं हैं, जिने हम अपने लिखने और बारतालाब में अप्योग करते हैं, हम उप्योग से सीखते हैं और धारन करते हैं, तता अनुप्योग के अप्योग से बूल जाते हैं, उप्योग के मनुविग्यान जो सीखने के अभ्या मातरा से शीखते हैं और धारान करते हैं तता अनुप्यों को बोड़ते हैं ो जसका हम अभ्यास हमानी करने बिना सीकह हुआ ही रहता है है सादर शीखनार को मातरा के अनमपातिक योग में नहीं होता है उस प्रश्टानतों जैसी कहने आप भ्यास में यह कोई armed करने में कम अभ्यास अधिक रुची के साथ अधिक सीखने में सायक होता है इससे प्रमारत होता है कि दोहराना इंकिवल सीखने में कुशाग दता नहीं उत्पन करता दूसरे तत्वी में मुख्य रूप से संबेगात्मक तत्वी सीखने पर बहुत प्रभाव डालते हैं अधिक रूप से लागू नहीं किया सकता नेक्ष्ट है जब दोहराने के साथ उच्छी और प्रियोजन सम्मंदेद होते हैं तबियतिक प्रभाव बातक होता है दोहराने के साथ उच्छी उत्यक अर्थ सहंतह होने जाएं जिससे तत्व तत्व बिचारों को बढ़ाया जा सके नेक्ष्ट नहीं अधवाव का नियम यानि प्रभाव की नियम को प्रभाव का नियम भी कहा जाता है इस नियम में बताये गया है कि जब सुक प्रधियत संतोषपरत परणाम के जिप्रतिकरिया की फलसरूप उत्पन होते हैं तो हम प्रतिकरिया धोराते हैं इसी प्रका जब कोई क्रोध उत्पन करने वाला ये कष्टदाई परणाम होता है ताब हम उसे नहीं धोराती यानि कि जिस चीज को करने से हमें संतुष्टी मिलती है और जिससे हमारा कोई परणाम मिलता है वो परणाम अत्वर प्रवाब कर नियम कहलाता है संतुष्प्रत परणाम सक्तिवर्दा कोते हैं तो प्रतिक्रिया के बन्दन को निर्वल बना देती हैं थॉण डाइक के अनुसा ये नियम सीखने और शिक्षन का आधारूत नियम है इस सिद्धान में समवेगात्मक भावना या समवेगात्मक स्थिती सीखने के अनुवब में समिलित रहती है जब बालक अव्यास करते हु कि अनुवब अद्धिक कस्टिताई ये पीड़ा जना को उस समय इघटना ये थूटी हमारी समर्थी में स्थाई हो जाती है अधिकता सही प्रतित्तर के समन्दोराई जाते हैं और थूटी को छोड़ दिये जाते हैं और हम उन अपने से बिलग कर देते हैं संतोष की भाव उसे क्या कर देती हैं चीड़ कर देती हैं सफलता और विफलता व्यक्ति को एक विश्तर्त सीमा तक नियंत्रित करती हैं किसी भी कारे की सफलता प्रतिय व्यक्ति के सीखने की किरिया को नियमित अत्वा नियंत्रित करती हैं किन्तु विफलता संबेगात्मक इस्तिति को उ तब्य है कि प्रतियेक बालक के लिए सीखने की एक ऐसी इस्तिती उत्पन करे जिससे उसे सफलता मिले और उसमें संतोश की भावना बढ़े यदि बालक अपनी सिक्षा में बरावर विपलता की भावना प्राप्त करेगा तो वह एक विस्तर्थ सीमा में क्रोध की भावना से प्रभावित होगा जिससे सीखने की प्रगती रुख जाए तत्परता नियम अब्यास नियम और परणाम नयम अलग लग नहीं है यह एक दूसरे प्राधारित है और एक दूसरे से आंती रूप से सम्मंदित भी हैं तत्परता और संबेगात में प्रभाव अभ्यास पर प प्राप्त करता है अपने कारे को पूरा करने में अनुपूल मानसिक्त पड़ता है यह तो हैं सीखने के मेन नियम अब हैं सीखने के गौर्ण नियम मुख्य नियम में तेन हैं आपके और गॉर्ण नियम आपके पाच हैं बहु प्रतिक्रिया का नियम मालसिख विन्यास का नियम अपूंड करिया का नियम साध्र शिक्राण का नियम साचर्य पड़िवर्तन का नियम सबसे पहले हैं बहु प्रतिक्रिया का नियम यह सिद्धान्त इस बात पर बल देता है कि अनिक प्रतियासों के पश्चा प्राणी एक संतोश यानक प्रतिक्रिया पर आ जाता है इस सिद्धान्त का सिख्चा में मैत भी यह है कि बित्यार्तियों को बिस्तरत अनुभब दिये जाएं बित्यार्थी को स्वैंप दियो करके अपनी तुरूटियों से सीखने के लिए अपसर देने चाहिए नेक्स्ट है मानसिक बिन्यास का नियाँ यह सिद्धान्त इस बात परवल देता है कि बहाय स्थिति की और प्रतिक्रिया सीखने वाली की दश्रापर निर्वर करती है यहां मानसि बिन्यास सीखने वाली की अप्रति से है यदि एक बालक अर्धियन के लिए तयार नहीं है तो पढ़ने की और ध्यान नहीं लगाएगा नेक्स्ट आप पूर्ण क्रिया करने है एक प्रतिक्रिया समपूर्ण स्थिति के प्रति नहीं होती प्रतिक्रिया करेगा तो जो प्रतिक्रिया करेगा उसी प्रकार की स्थिति में पहले कभी की गई प्रतिक्रिया की भाती होगी जो प्रतिक्रिया को भारती है और जो उसी प्रतिक्रिया की गई हो सिक्षा में इस प्रतियोक्ति को बल देता है कि ग्यात से अग्यातकि हो किसी भी ऐसे उत्यजक्स समन्दित की जा सकती है जिसके प्रतिवे संबेदन शील है बास्तम में नियम अनवंदन के सितान का उपचारिक कथान है ये नियम इस बात की ब्याक्या करता है कि क्यों आक्छा T.A.V.L.E एक निश्चित बस्तू का संके देते हैं ब्यक्तिये सीखता है जब अक्छा को इस करम में रखा जाता है तो भी एक बस्तू का संके देते है जब भी ये टेवल सबसे प्रइचित होता है तुरंत उसके मस्तिस्क में इस सब्तूदारा संकेतिक बस्तू आ जाती है हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें धन्यवाद